नमस्कार मित्रों, जय श्री राम। मित्रों, हमारे इस वीडियो में भगवान श्री राम की पत्रिका देखेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कर्क लगन की पत्रिका है और मित्रों, कर्क लगन में ही चंद्रमा बैठा है। तो जब भी लगन में चंद्रमा बैठे तो जन्म स्थान के पास पानी हो सकता है और कर्क राशि का चंद्रमा नदी को बताता है। तो जैसा कि आप जानते हैं, भगवान राम का जन्म अयोध्या में हुआ और वहाँ पे सरयू नदी है। तो ये कर्क राशि के चंद्रमा के कारण सरयू नदी है वहाँ। अब मित्रों, कर्क लगन की एक ख़ास बात होती है कि पूरा जीवन माता के अनुसार चलता है, क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कर्क राशि चौथी राशि होती है जो माता को भी बताती है। तो पूरा जीवन का जो आधार रहा वो माता रही। माता केकई के कारण चौदह साल का वनवास हुआ। मित्रों, यदि लगन में चंद्रमा बैठे तो व्यक्ति जीवन में यात्राएं बहुत करता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चंद्रमा लगन में स्वराशि है, तो इसलिए भगवान राम को वनवास के दौरान बहुत यात्राएं करनी पड़ी, क्योंकि उस समय वाहन नहीं होते थे तो पद यात्रा करनी पड़ी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चंद्र गुरु के आगे राहु बैठा है। तो मित्रों, गुरु होता है जीव और चंद्र राहु होते हैं विदेश, इसलिए भगवान राम को श्रीलंका जाना पड़ा था। मित्रों, भगवान राम का जन्म यूपी उत्तर प्रदेश में अयोध्या में ही क्यों हुआ? क्योंकि चौथा भाव जो होता है व्यक्ति का स्थान रहता है, तो चौथे भाव में शनि बैठा है और सूर्य देख रहा है। शनि और सूर्य से यूपी देखते हैं, उत्तर प्रदेश देखते हैं, इसलिए भगवान राम का जन्म उत्तर प्रदेश में अयोध्या में हुआ। अब हम आगे चलते हैं। मित्रों, तीसरे भाव से नौकर देखते हैं और छठे भाव से भी नौकर देखते हैं। तीसरे भाव से इसलिए देखते हैं क्योंकि नौकर हमारे लिए पराक्रम करते हैं, मेहनत करते हैं, तो इसलिए तीसरे भाव और छठे भाव से नौकर देखते हैं। छठा भाव नौकरी का होता है, तो तीसरे भाव में राहु के होने के कारण दासी मंथरा जो नौकरानी थी, दासी मंथरा के कारण राजनीतिक षड्यंत्र के कारण, राहु राजनीतिक षड्यंत्र भी होता है, तो षड्यंत्र के कारण भगवान राम को चौदह साल का वनवास हुआ।
यदि कुंडली में चौथे भाव में शनि बैठे तो व्यक्ति की एक से ज़्यादा माताएँ हो सकती है, इसलिए भगवान राम की तीन माता जी थी। मित्रों, अब हम आगे चलते हैं। हनुमान जी ने भगवान राम की बहुत सेवा की और साथ दिया। मित्रों, लंबे समय का साथ दूसरे भाव से देखते हैं तो दूसरे भाव का स्वामी सूर्य बैठा है और सूर्य को मंगल देख रहा है चौथी दृष्टि से, इसलिए हनुमान जी का लंबे समय का साथ प्रभु श्री राम को मिला। छठे भाव से शत्रु देखते हैं तो छठे भाव का स्वामी गुरु है, इसलिए शत्रु रावण भी ज्ञानी था। अब मित्रों, हम देखेंगे भगवान राम को जंगल क्यों जाना पड़ा। मित्रों, जंगल शनि और सूर्य से देखते हैं। यदि चौथे भाव पर शनि सूर्य का प्रभाव हो तो व्यक्ति को जंगल जाना पड़ सकता है। मित्रों, चौथे और दसवें भाव पर शनि और सूर्य की लड़ाई के कारण ही राज तिलक होने की जगह वनवास हो गया था। अब मित्रों, हम आगे चलते हैं। सातवें भाव में मंगल बैठा है, जो पांचवें भाव का स्वामी है। पांचवें भाव से संतान देखते हैं तो संतान लव कुश जो थे वो बहुत बहादुर थे और अश्वमेध यज्ञ के समय भगवान राम से युद्ध के लिए तैयार हो गए थे, घोड़े को पकड़ लिया था। तो मित्रों, पंचमेश जो मंगल है वो उच्च का बैठा है, इसलिए दोनों संतान बहादुर थे। अब आगे चलते हैं। शुक्र केतु के साथ बैठा है मीन राशि में, इसलिए ही पत्नी सीता से अलग होना पड़ा था रावण के कारण, और रावण दूसरी कंट्री मतलब श्रीलंका ले गया था, क्योंकि मीन राशि विदेश की राशि भी होती है और केतु उसका स्वामी भी होता है मीन राशि का। केतु वृश्चिक और मीन राशि का स्वामी होता है। तो मित्रों, केतु के कारण ही पत्नी से अलग होना पड़ा और पत्नी को छुड़ाने विदेश श्रीलंका तक जाना पड़ा मित्रों प्रभु राम को। परंतु शुक्र और केतु पर गुरु की दृष्टि, उच्च के गुरु की दृष्टि होने के कारण पत्नी की प्राप्ति उन्हें वापस हो गई हनुमान जी और वानर सेना की मदद से और लक्ष्मण जी की मदद से। मित्रों, यदि लगन में गुरु बैठे तो व्यक्ति धार्मिक और सात्विक होता है और दशम भाव का सूर्य व्यक्ति को मर्यादित बनाता है। तो यहाँ देख सकते हैं दशम भाव पे सूर्य उच्च का है और लगन में गुरु उच्च का है, जिसने मर्यादा पुरुषोत्तम बनाया।
हमारे प्रभु श्री राम को। लग्न में चंद्रमा स्वराशि है और अष्टमे शनि चंद्रमा को दसवीं दृष्टि से देख रहा है, इसलिए ही आखिरी में प्रभु राम ने जल समाधि ली थी। मित्रों, मंदिर निर्माण के लिए इतना संघर्ष क्यों करना पड़ा? आ, क्योंकि आप देख सकते हैं कुंडली में चौथे भाव का स्वामी शुक्र केतु के साथ बैठा हुआ है। केतु एक वक्री ग्रह है और मीन राशि में भी बैठा है, इसलिए राम जन्मभूमि पर मंदिर निर्माण में इतना 550 साल का समय लग गया। परंतु माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश से मंदिर निर्माण शुरू हुआ, क्योंकि चौथे भाव में उच्च का शनि है। तुला राशि का तुला राशि का चिन्ह तराजू होता है। तुला राशि न्याय को बताती है और यहाँ शनि उच्च का है, मतलब उच्च का न्यायालय मतलब सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट की मदद से मंदिर निर्माण का कार्य शुरू हुआ और हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी और योगी जी और सभी देशवासियों की मदद से मंदिर निर्माण कार्य पूरा हुआ। हम सभी देशवासियों को गर्व है इस बात पर। मित्रों, हमें हमें खाली समय में रामायण का पाठ, हनुमान चालीसा, सुंदरकांड का पाठ या बजरंग बाण का पाठ, हनुमान अष्टक का पाठ अवश्य करना चाहिए। जय श्री राम। मित्रों, हमारे चैनल को अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। सभी को धन्यवाद। Thank you.